Welcome friends, Abhyas online class के इस नए वीडियो में मैं कृष्णा आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, हम लोग तैयारी कर रहे हैं compitition exam की, जिसमें maths के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Maths के वो क्वेश्चन जो अधिकतर दोस्तों compitition exam में पूछे जाते हैं, देखने से कठिन लगता है लेकिन होता सरल है। बनाने का तरीका दोस्तों मैं मात्र पच्चीस से तीस सेकंड में आपको हल करने का तरीका आपको सिखाऊंगा। रेगुलर प्रैक्टिस करते रहोगे तो दोस्तों आप सीख जाओगे, वो भी बिना कॉपी पेन उठाए। दोस्तों ये इस पार्ट जो है दोस्तों चौदह नंबर का पार्ट है। अन्य पार्ट देखने के लिए मैंने प्लेलिस्ट पर उसको सजो करके रखा है, जब भी आपके पास समय मिलता है दोस्तों आप उसको जरूर देखिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों हमारा आज का ये पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, यदि किसी उचित भिन्न के अंश तथा हर दोनों में एक जोड़ दिया जाए तो वह संख्या एक बटे चार हो जाती है। उसी भिन्न में अंश तथा हर में दो जोड़ा जाए तो वह एक बटे तीन हो जाती है। तदनुसार वह भिन्न कौन सी होगी हमको ये बताना है। दोस्तों क्वेश्चन काफ़ी लंबा है, देखने से ऐसा लग रहा है दोस्तों कि बनाने में बहुत अधिक समय लगेगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। हमको एक्स वाई मान करके बिल्कुल भी सॉल्व नहीं करना है इसको, हमको सॉल्व करना है गो टू ऑप्शन मेथड का यूज़ करेंगे ताकि हमारा क्वेश्चन जो है आसानी से सॉल्व हो सके। चलिए मान लेते हैं वो हमारा जो भिन्न जो दिया हुआ है दोस्तों वो हमारा पहला ऑप्शन है, अर्थात एक बटे सात है। तो हम क्या कर लेते हैं, आगे प्रश्न में ये बोल रहा है कि अंश और हर में एक एक जोड़ा जाता है तो जो है दोस्तों वो क्या बन जाता है, एक बटे चार बन जाता है। ठीक है, चलिए एक बटे सात है, उसके अंश में अगर मैं एक जोड़ देता हूँ तो अंश में क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा, और हर में एक जोड़ूंगा तो क्या हो जाएगा, आठ हो जाएगा। तो चलिए इसको काट देते हैं, दो एक कम दो, दो चौके आठ, तो मतलब क्या हुआ एक बटे चार यहाँ पास आ रहा है। मतलब पहला लाइन जो है इसमें पूरी तरीके से सेटिस्फाई कर रहा है। अब चलिए दूसरा जो है दोस्तों इसमें कंडीशन है उसको देख लेते हैं कि दूसरा कंडीशन ये बोल रहा है कि उसी भिन्न में हम लोग क्या करते हैं, अंश और हर में दो जोड़ देते हैं। अगर अंश में हम लोग दो जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, ये तीन हो जाएगा, और सात है उसमें दो जोड़ेंगे तो दोस्तों ये कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा। तो चलिए अब देख लेते हैं, फिर कट रहा है तीन एकम तीन और तीन तिया नौ, तीन एकम तीन और तीन तिया नौ, तो एक बटे तीन। चूंकि ये प्रश्न में बोला जा रहा है कि वह जो है एक बटे तीन हो जाती है, तो चूंकि यहाँ पास एक बटे तीन हो रहा है अर्थात हमारा ए ऑप्शन जो है सही हो जाएगा। जब हमारा ए ऑप्शन ही सही हो रहा है तो अन्य ऑप्शन को चेक करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो हम लोग क्या हो जाएगा दोस्तों, इस समय जो है हमारा जो ए ऑप्शन जो है सही हो जाएगा, अन्य ऑप्शन को चेक करने की ज़रूरत नहीं है। तो इस तरीके के प्रश्न जब भी पूछा जाएगा दोस्तों आप एक्स वाई बिल्कुल भी नहीं मानना है आपको, हमको सिर्फ आंसर लाना है, आंसर जो है दोस्तों और जल्दी से टिक लगा करके क्वेश्चन को नेक्स्ट क्वेश्चन में चले जाना है। तो उम्मीद करता हूँ इस तरीके के प्रश्न जब भी पूछा जाएगा इसी तरीके से आप सॉल्व कीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आयु से संबंधित प्रश्न है। अब प्रश्न पढ़ने के पश्चात अगर आपसे बन रहा है दोस्तों जरूर कॉपी पेन उठाइए, अपने से सॉल्व कीजिए, और जो चार ऑप्शन दिखाई दे रहा है उसमें से मुझे भी जो कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपसे आपसे ये क्वेश्चन बना कि नहीं बना। अगर नहीं बन रहा है दोस्तों तो वीडियो पर कंटिन्यू बने रहिए, मैं समझाने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ। प्रश्न है, वर्तमान में सीमा और रीमा की आयु का अनुपात दो अनुपात तीन है। सीमा रीमा से छः वर्ष छोटी है, छः वर्ष बाद सीमा और रीमा की आयु का जो अनुपात है हो जाएगा, तो छः वर्ष बाद उन दोनों की आयु का अनुपात क्या होगा ये हमको बताना है। तो सबसे पहले ये देख लेते हैं कि जो सीमा है और रीमा से क्या है, छोटी है, कितने वर्ष छोटी है, छः वर्ष छोटी है। अर्थात पहले देख लेते हैं सीमा है और कौन है, रीमा है, इन दोनों का अनुपात कितना है दोस्तों, दो अनुपात तीन के अनुपात में दिया हुआ है इनके आयु। और यहाँ पास बोल रहे हैं दोस्तों सीमा की जो आयु है रीमा से छः वर्ष छोटी है, अर्थात हमारे पास सीमा की जो आयु है रीमा की आयु से छः वर्ष क्या है दोस्तों, छोटी है। ठीक है, छः वर्ष क्या है, छोटी है। अर्थात अगर हम लोग अनुपात में देखें तो एक अनुपात की कमी हो रहा है और यही एक अनुपात जो है दोस्तों कितने वर्ष के बराबर है, छः वर्ष के बराबर है। कितने वर्ष के बराबर है, छः वर्ष के बराबर है। ठीक है ना। तो हमको अब ये बताना है कि छः वर्ष, अब अगर देखो एक एक अनुपात में छः आ रहा है तो हम लोग इसकी आयु निकाल सकते हैं। तो इसकी आयु कितना हो जाएगा दोस्तों, एक अनुपात में छः आ रहा है तो दो दो में कितना हो जाएगा, छः दूनी बारह हो जाएगा। और रीमा की आयु कितना हो जाएगा, छः दूनी बारह, छः तिया अट्ठारह वर्ष हो जाएगा। ठीक है, अभी इन दोनों की आयु कितना है, बारह वर्ष है और एक का कितना है, अट्ठारह वर्ष है। अब ये बोला जा रहा है कि छः वर्ष बाद इनकी आयु का जो अनुपात है वो कितना हो जाएगा। छः वर्ष बाद मतलब दोस्तों बारह में हम लोग छः जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, ये अठारह हो जाएगा। उसी तरीके से हम लोग ये जो है रीमा की आयु है अठारह, अठारह में हम लोग फिर से छः जोड़ेंगे तो ये कितना हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा चौबीस हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर जो है दोस्तों इसकी आयु जो है कितना है, अठारह बटे चौबीस, इन दोनों के अनुपात ही निकाल रहे हैं ना, तो हम लोग क्या करेंगे, बटे में लिखेंगे। तो यहाँ पर छः दूनी बारह, छः तिया अठारह और छः चौके क्या हो जाएगा, चौबीस। तो हमारे पास अनुपात कितना आ रहा है दोस्तों, तीन बटे चार के अनुपात में आ रहा है, अर्थात तीन अनुपात चार के अनुपात में आ रहा है। और यही क्या होगा, इसका आंसर हो जाएगा। तो तीन अनुपात चार आपको कौन सा ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, सी ऑप्शन में दिखाई दे रहा है। तो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। दोस्तों इससे शॉर्टकट तरीका ये भी था कि हम लोग क्या देख रहे हैं कि यहाँ पर जो अनुपात है वो कितने की वृद्धि हो रहा है, इन दोनों में अंतर कितने का है, एक का अंतर है, अर्थात इन दोनों के अनुपात जो है दोस्तों दो अनुपात तीन के अनुपात में है, अंतर कितने का है, एक का है। और एक अनुपात जो है कितने वर्ष के बराबर, छः वर्ष के पश्चात। तो छः वर्ष बाद क्या हो जाएगा, इन अनुपातों में एक एक की वृद्धि हो जाएगी। दो का अनुपात कितना हो जाएगा, तीन हो जाएगा, और तीन का अनुपात जो है वो कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों हम लोग निकाल भी सकते थे बहुत आसान तरीके से। ठीक है, सिर्फ क्वेश्चन समझने की देरी होती है, बाकी क्वेश्चन आसानी से सॉल्व हो जाता है। तो उम्मीद करता हूँ इस तरीके के प्रश्न जब भी पूछा जाएगा दोस्तों आप आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हो। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। प्रश्न है दो सौ तीन सौ पचास रुपये को एक अनुपात सात अनुपात आठ अनुपात नौ के अनुपात में विभाजित किया जाए तो उनके रुपए संबंधित अनुपात में है। तो दोस्तों उनके जो है रुपए उनके संबंधित अनुपात में है, तो उनके अनुपात में क्या क्या होगा, तो हम यहाँ पास दिया हुआ है दोस्तों, तो इसको बनाएंगे कैसे, तो यहाँ पास जितने भी अनुपात है सबसे पहले हम लोग क्या कर लेते हैं, उसको जोड़ देते हैं। ठीक है, तो हम सभी को जोड़ते हैं दोस्तों, तो क्या हो जाएगा, सात और एक आठ, आठ दूनी हो जाएगा सोलह, आठ दूनी सोलह, आठ चौबीस और एक नौ क्या हो जाएगा पच्चीस। तो कुल अनुपातों की जो संख्या है दोस्तों वो कितने के बराबर है, पच्चीस के बराबर है। और पच्चीस जो है दोस्तों कितने के बराबर है, ये हमारे पास है तीन सौ पचास रुपये के बराबर है। तो एक अनुपात में कितना आएगा दोस्तों, एक अनुपात में हमारे पास आएगा तीन सौ पचास बटे पच्चीस, तो इसको भाग दे देते हैं, पच्चीस एक हम पच्चीस, बचा हमारे पास कितना दस, तो ये हो गया सौ, पच्चीस चौके सौ। तो एक अनुपात में कितना आ रहा है दोस्तों, एक अनुपात में आ रहा है चौदह। ठीक है, तो हम लोग को इतना हल करने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम जो ऑप्शन देख रहे हैं दोस्तों जिसका जो सामने सामने में आ रहा है, चूंकि यहाँ पास एक अनुपात बोल रहा है, सभी में चौदह आ रहा है, मतलब क्या होगा हमारे पास जो एक अनुपात जो आएगा वो चौदह के बराबर ही होगा। तो हम लोग एक अनुपात बराबर दोस्तों कितना आ रहा है हमारे पास, आ रहा है चौदह। तो ये आगे बोल रहा है सात अनुपात के बराबर, तो चौदह सत्ते कितना हो जाएगा दोस्तों, ये हो जाएगा चौदह सत्ते होता है अंठानवे। उसी तरीके से सॉरी चौदह सत्ते हो जाएगा अंठानवे और चौदह अट्ठे क्या हो जाएगा दोस्तों, हम लोग ये निकालेंगे गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा एक सौ बारह और नौ नौ अनुपात बोल रहा है तो चौदह निया हो जाता है एक सौ बारह, ठीक है, सॉरी चौदह नहीं होता है दोस्तों, एक सौ छब्बीस, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, एक सौ छब्बीस क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा। तो एक अनुपात बराबर चौदह, सात अनुपात बराबर क्या हो गया अंठानवे, आठ अनुपात बराबर एक सौ बारह और नौ अनुपात बराबर एक सौ छब्बीस। अर्थात इनका अनुपात जो है दोस्तों चौदह अनुपात अंठानवे अनुपात एक सौ बारह अनुपात क्या हो जाएगा एक सौ छब्बीस। तो और ये कौन सा ऑप्शन में दिखाई दे रहा है दोस्तों, तो ये दिखाई दे रहा हो आपको सी ऑप्शन में दिखाई दे रहा होगा, तो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो इस तरीके का प्रश्न जब भी पूछा जाएगा आप आसानी से इसी तरीके से सॉल्व कीजिए। पहले जो है आप उसका अनुपातिक कुल अनुपात जो है उसको निकाल लीजिए, फिर एक अनुपात का मान निकाल लीजिए, उसके बाद सभी को से मल्टीप्लाई कर दीजिए। सभी को मल्टीप्लाई करोगे दोस्तों तो ये जो है इसका आ जाएगा आंसर। आप और गो टू ऑप्शन मेथड से अगर आप सॉल्व करना चाहोगे दोस्तों तो इसमें क्या हो जाएगा, सभी को आप जोड़ोगे तो तीन सौ पचास के बराबर आना चाहिए, ये भी हो सकता है, लेकिन अधिकतर ऑप्शन जो है इसमें तीन सौ पचास आने की संभावना अधिक होगी, तो उसमें समय जो है काफ़ी अधिक लगेगा। तो इसमें गो टू ऑप्शन मेथड का यूज़ मत कीजिए। लेकिन यहाँ पर एक क्लू हमको दिखाई दे रहा है कि सामने वाला जो अनुपात है वो एक है, तो चूंकि ये चौदह के बराबर है तो आप चौदह को सात सात से गुणा कर दो, आठ से गुणा कर दो, नौ से गुणा कर दो, तो जो आएगा वही क्या होगा, हमारा आंसर हो जाएगा। तो क्वेश्चन को समझना बस है दोस्तों, और बाकी आपको बहुत ही कम समय में इसको बना सकते हो। अगर क्वेश्चन को समझने में आप इधर उधर करोगे दोस्तों तो आप उसको सॉल्व करने में भी अधिक समय लोगे। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन भी जो है दोस्तों चक्रवृद्धि से संबंधित प्रश्न है। प्रश्न है दो हज़ार चार सौ रुपये का वार्षिक संयोजन द्वारा बीस प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से दो वर्षों में मिलने वाला चक्रवृद्धि ब्याज रुपए में क्या होगा। ठीक है, तो इसका दोस्तों रुपए में क्या होगा हमको ये बताना है। तो दो हज़ार चार सौ रुपये का वार्षिक संयोजन द्वारा बीस प्रतिशत प्रति वर्ष की दर से दो वर्षों में मिलने वाला चक्रवृद्धि ब्याज रुपए में क्या होगा। तो दोस्तों हमें क्या निकालना है, चक्रवृद्धि ब्याज क्या होता है। पहले तो एक वर्ष में जो ब्याज लगा हुआ है दोस्तों उसका हमारे पास तो लगेगा लगेगा, लेकिन दूसरे वर्ष में भी ये क्या हो जाएगा, ये जो हमारा ब्याज है वो मूलधन में शामिल हो जाएगा और इस पर भी उतना ही प्रतिशत ब्याज लगेगा। अर्थात ब्याज के ऊपर ब्याज लगने वाला ब्याज ही क्या कहलाता है, चक्रवृद्धि ब्याज कहलाता है। तो सबसे पहले हम लोग निकालेंगे दोस्तों एक वर्ष का ब्याज। तो चौबीस सौ हमारे पास जो है दोस्तों इसका एक वर्ष का ब्याज कितना होगा, तो चौबीस सौ ये हो गया मूलधन गुणित दर हमारे पास कितना है बीस प्रतिशत गुणित दर और समय कितना है एक, तो अब बट्टे क्या कर देंगे, बट्टे सौ हो जाएगा। ठीक है, तो इसको जीरो से ये जीरो कट गया, ये जीरो से ये जीरो कट गया, चौबीस दूनी होता है दोस्तों हमारे पास होता है अड़तालीस होता है, और ये एक जीरो का ये जीरो, मतलब पहला वर्ष में दोस्तों कितना मिलेगा, दो चार सौ अस्सी रुपये मिलेगा। ठीक है, अब चूंकि ये ब्याज है तो अगले साल क्या हो जाएगा, ये मूलधन में शामिल हो जाएगा। तो चौबीस सौ में हम लोग क्या कर देते हैं, चार सौ अस्सी को जोड़ देते हैं। तो दोस्तों दो हज़ार चार सौ, तो ये क्या हो जाएगा, दो हज़ार आठ सौ अस्सी हो जाएगा। ठीक है, दो हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये हो जाएगा। और फिर से हम लोग क्या निकालेंगे इसका फिर से बीस प्रतिशत, ये हमारा जो पहले ये था दोस्तों, ये पहले वर्ष के लिए था, अब हम लोग निकाल रहे हैं वो है क्या होगा दूसरे वर्ष के लिए, अर्थात उसका चक्रवृद्धि ब्याज निकाल रहे हैं। तो क्या हो जाएगा, दूसरे वर्ष भी उसका प्रतिशत ब्याज कितना है, बीस प्रतिशत रहेगा। और चूंकि ये दूसरे वर्ष के लिए है तो यहाँ पास भी क्या हो जाएगा, एक वर्ष ही रहेगा, क्योंकि पहला वर्ष में भी हम एक लिए थे, दूसरे वर्ष में भी क्या लेंगे, एक ही लेंगे। तो बटे क्या हो जाएगा, सौ हो जाएगा। चलिए इसको जीरो से जीरो कट गया, ये जीरो से ये जीरो, ये जीरो से ये जीरो कट गया। गुणा कर देते हैं दोस्तों, आठ दूनी क्या हो जाएगा सोलह का छः, हासिल आया एक, आठ दूनी सोलह और एक क्या हो जाएगा सत्रह, सत्रह का क्या हो जाएगा दोस्तों सात हो जाएगा। और हमारे पास क्या हो जाएगा सत्रह का हो गया ये सात और हमारा सत्रह का सात हासिल आया एक और दो दूनी चार और एक क्या हो जाएगा पाँच हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा दोस्तों पाँच हो गया। अब देखो हमारे पास पहले वर्ष का ब्याज कितना है दोस्तों चार सौ अस्सी और दूसरे वर्ष का जो है दोस्तों ब्याज कितना आया पाँच सौ छिहत्तर। अब इन दोनों को क्या कर देते हैं जोड़ देते हैं। तो चलिए जोड़ देते हैं दोस्तों, तो क्या हो जाएगा छः का छः और सात दूनी चौदह एक पंद्रह, पंद्रह का पाँच हासिल आया एक, पाँच पाँच दस। तो क्या हो जाएगा दोस्तों हमारे पास जो ब्याज आया वो कितना आया एक हज़ार छप्पन रुपये आया। और एक हज़ार छप्पन रुपये जो है दोस्तों ये क्या है हमारा चक्रवृद्धि ब्याज होगा, टोटल ब्याज होगा। और ये हमको कौन सा ऑप्शन में दिखाई दे रहा है, तो ये ऑप्शन जो है दोस्तों हमको सी ऑप्शन में दिखाई दे रहा है। तो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा सही हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस तरीके का प्रश्न जब भी पूछा जाएगा तो आप जो है आसानी से इसको सॉल्व कर सकते हो। ऑप्शन सी आपको दिखाई दे रहा होगा तो ये आप इसको यूज़ कर सकते हो। दोस्तों इसके लिए शॉर्टकट फार्मूला भी होता है, जहाँ पास जो है चक्रवृद्धि ब्याज बराबर क्या होता है P into one plus R upon hundred पूरे की पावर टी होता है, जिसको आपने पढ़ा होगा तो आप वहाँ से आप इसको आसानी से सॉल्व कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस तरीके के प्रश्न जो है दोस्तों आप जब भी पूछा जाएगा तो आप उस मेथड से भी सॉल्व कर सकते हो, और या फिर शॉर्टकट मेथड जो है दोस्तों चक्रवृद्धि ब्याज बराबर क्या होता है P into one plus R upon hundred पूरे की पावर टी होता है, ठीक है। जहाँ पास हमारे पास जो पी का मान दिया हुआ है चौबीस सौ रुपये दिया हुआ है, आर प्रतिशत हमारे पास दिया है बीस प्रतिशत, टी का मान दिया हुआ है हमारे पास प्रति वर्ष बोल रहा है मतलब दो वर्ष दिया है तो यहाँ पास क्या हो जाएगा दो आ जाएगा। तो इस तरीके से आप इसको आसानी से भी सॉल्व कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस तरीके के प्रश्न जब भी पूछा जाएगा आप आसानी से इसको सॉल्व जरूर कर लोगे। दोस्तों मेरा पिछला पार्ट नहीं देखे हो पार्ट नंबर तेरह, तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है और साथ ही साथ प्लेलिस्ट पर भी उसको सजो करके रखा है। तो इस तरीके का क्वेश्चन मैंने उसमें बता करके रखा है, आप उसको जरूर चेकआउट कर लीजिए। वीडियो का सलाह दोस्तों कमेंट करके जरूर बताइए। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जरूर सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल आता है दोस्तों उसको भी ऑन कर ले ताकि मेरे द्वारा अपलोड किया गया वीडियो आप लगातार वॉच कर सकते हो बिना किसी रुकावट के। दोस्तों ट्रिक कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। और दोस्तों मैथमेटिक्स के लिए आपके लिए बुक कौन सा बेस्ट रहेगा उसके लिए भी मैंने कमेंट बॉक्स में उसका लिस्ट दे रखा है, वहाँ से आप उसको ज़रूर जो दोस्तों उसको रिफ़र कीजिए ताकि इस competition one day competition exam है उसको आप आसानी से क्रैक कर सकते हो। तो मिलते हैं नए वीडियो में नए जानकारी के साथ, तो मुझे दीजिए इजाज़त। All the best, take care, bye bye.